प्रत्यासियों की सूची जारी करके सियासी गलियारों में हल चल मचा दिये है आपके संभावित प्रत्यासियों की सूची आने के बाद लक्नों में सियासी सरगर्मी बढ़ गई इससे बेनिफिट जनता का भी होगा पार्टी का भी होगा जनता भी तो समझेगी कि हमें किसे चुनना है वरना उत्तर प्रदेश और बाकी की राजियों में तो इस्तिती ये है कि चुनाओ जब डिकलेर हो जाता है मद्दान के 15-20 दिन पहले किसको टिकर दिया आता है इसका ऐलान होता है लेकिन आब आदमी पार्टी ने एक नई परंपरा की शुरुबात की है आमात्मी पार्टी ने विधान सभा चुनाओं के लिए पूरी तरह से कमर कसली है और सबसे पहले संभावित प्रत्याशियों का ऐलान करके सब को चौका दिया संजे सिंग ने लखनु में प्रेस कॉन्फरेंस करके पार्टी की तरफ से संभावित प्रत्याशियों की लिश्ट आज जारी करती अब आपके प्रत्यासी अपने अपने शेत्रों में चुनाओ प्रचार करेंगे जिससे कि वो 2022 के रण में आम आदमी पार्टी को सत्ता तक पहुँचा सके सव विधानसवा प्रभारियों की सूची आज आम आदमी पार्टी की और से जारी की जा रही है हाँ ये संभावित रूप से यही लोग उम्मिदवार होंगे अब इसमें कहीं से किसी पे बहुत कोई गड़वरी कोई निगेटिव रिपोर्ट कहीं आ गई या हमारे अभियान को बिल्कुल वो जमीन पे चलाने में फेल रहे तो उस स्थिती में पार्टी फिर से विचार करेगी उनके नामों पे अन्यत्हा अभी ये जो नाम है ये हमारे संभावित उम्मिदवार है संजे सिंग ने कहा कि उनकी पार्टी उत्तर प्रदेश की जनता के लिए एक बेतर घोशना पत्र भी बनाएगी जिसमें यूपी के विकास का विजन होगा आम आदमी पार्टी सिर्फ घोशना करने में नहीं बलकि उसे पूरा करने में यकीन रखती है अभी जो घोशना होंगी आम आदमी पार्टी के घोशना पत्र में जो मुद्दे सामिल किये जाएंगे उसमें जो जो अभियान उत्तर प्रदेश की जनता से हम करेंगे जो भी वादा करेंगे जो भी गोशना पत्र में मुद्दे सामिल करेंगे वो जनता के साथ हमारा करार होगा एग्रिमेंट होगा और उसको लेके अपनी अपनी विधान सभाओं में ये सारे प्रत्यासी अभ्यान चलाएंगे और आम आदमी पार्टी के जीत का मार्ग अपने कारकरता साथियों के साथ मिलके उत्तर प्रदेस की जनता के साथ मिलके हम लोग प्रशस्त करेंगे आम आदमी पार्टी ने पहले ही एलान किया है कि हम 403 विधान सभाओं में चुनाव लड़ेंगे अकेले चुनाव लड़ेंगे यह हमारे पार्टी के सीज नेत्रितु का पार्टी का फैंसला है उत्रप्रदेश में केजिवाल की टीम 2022 में बिजे फते करने के लिए जी जान से जुट गई है और सबसे पहले प्रत्यासियों के घोश्रा करके संजे सिंग ने ये बदा दिया कि वो 2022 के रण को बहुत ही सीरियसली ले रहे है क्योंकि अब दिल्ली के साथ साथ देश के दूसरे राज्यों का भी विकास करना है ब्यूरो रेपोर्ट भारत समाचार तो आम आदमी पार्टी ने तकरीवन 100 प्रत्यासियों का एलान कर दिया ये 100 विधान सभा के प्रभारी है और यही प्रत्यासियोंगे ऐसा संजे सिंग ने कहा उत्रप्रदेश में अगले साल होने वाले विधान सभा चुनाओं से पहले बयानों का दौर चल रहा है अभी सूबे में अब्बाजान को लेकर